तो हे गाइस, आज की इस वाली वीडियो में आप लोग को मैं बहुत ही अच्छी ट्रिक से आप लोग को photo editing सिखाने वाला हूँ, जिससे आप पिक्सार्ट ऐप से कुछ इस टाइप से एडिटिंग कर सकते हो। देख सकते हो गाइस, अभी हम लोग ने जो एडिटिंग करी है वो नेक्स्ट लेवल की है एंड आप लोग भी ऐसी एडिटिंग करना चाहते हो अपनी फोटो की तो गाइस पिक्सार्ट ऐप में आ जाना, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा एंड ध्यान से देखना। अभी मैं एडिटिंग जो बताने वाला हूँ यहाँ पे यूट्यूब पे अभी तक किसी ने नहीं बताया एंड इस टाइप की एडिटिंग ना किसी ने सिखाया होगा ना आप लोग को अभी तक आती होगी। तो गाइस मेरी वीडियो पूरी वॉच करो, आज की वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊंगा जिससे आप अपनी फोटो में एडिटिंग ला सकते हो। तो, तो वीडियो को एंड तक देखना जरूर से एंड लास्ट तक देखते देखते आप लोग को सब कुछ समझ में भी आ जाएगा। स्टेप बाय स्टेप मैं जो बताने वाला हूँ वो भी आप लोग को आ जाएगा कैसे करा जाता है। तो यहाँ पे अभी आप लोग को सिंपली से अभी आप लोग को ओरिजिनल वाली फोटो को ले लेना होगा। यहाँ पे देख सकते हो मैंने वीडियो स्टार्ट कर दी है, तो यहाँ पे मेरी ओरिजिनल फोटो आ चुकी है एंड आप लोग को भी ओरिजिनल फोटो ले लेना होगा। एंड मैं यहीं से सिंपली से फिर पिक्सार्ट ऐप में फोटो को अपनी शेयर कर लेता हूँ एंड दिखाता हूँ आप लोग को वहाँ पे कैसे फेस की स्मूथिंग करी जाती है एंड बैकग्राउंड में एडिटिंग कैसे करी जाती है। तो गाइस सिंपली से फोटो आ चुकी है। अभी हम लोग यहाँ पे एचडीआर का एक लुक देंगे। तो गाइस एचडीआर का लुक कैसे दिया जाता है उसके बारे में जान लो। इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आ जाना, इफेक्ट्स का एक ऑप्शन दिख रहा है। तो गाइस यहाँ पे इफेक्ट्स वाले ऑप्शन पे हम लोग क्लिक कर लेते हैं एंड इफेक्ट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद एच डी आर वन लिखा हुआ है, तो एच डी आर वन पे क्लिक करके एंड यहाँ पे एनएल स्पेसेस को कम कर देंगे, मतलब अनशार्प को कम कर देंगे जो यहाँ पे रहता है। अनशार्प को कम करने के बाद यहाँ पे फेड को और बढ़ा लेंगे, मतलब कम नहीं, मतलब 61 है तो 61 ही रखना होगा आप लोग को। ध्यान से देख के स्टेप बाय स्टेप वही करना होगा जो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। एंड अभी आप लोग को इतना करने के बाद यहाँ पे टूल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा एंड यहाँ पे एडजस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा, मतलब फिर से नहीं, मतलब एडजस्ट वाले ऑप्शन पे आप लोग को क्लिक कर लेना होगा। एडजस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप से आप लोग को क्लैरिटी को इंक्रीज कर लेना होगा एंड यहाँ पे सैचुरेशन यहाँ पे इंक्रीज कर लेना होगा। एंड इसके बाद यहाँ पे हियो जो रहेगा उसको छोड़ देना है। एंड यहाँ पे देख सकते हो हाईलाइट को हम लोग यहाँ पे माइनस कर चुके हैं। हाईलाइट को माइनस करने के बाद अभी आप लोग को राइट टिक कर लेना होगा। बिफोर आफ्टर देख सकते हो गाइस कितना यहाँ पे अच्छे तरीके से हम लोग ने एचडीआर का लुक दे दिया है। बट यहाँ पे हम लोग को जो पिंपल है वो शो हो रहा है, तो उसको हटाने के लिए क्या करना होगा, टूल वाले ऑप्शन पे फिर से क्लिक कर लेना होगा एंड रिमूव का एक ऑप्शन दिख रहा है आप लोग को। तो गाइस यहाँ पे रिमूव वाले ऑप्शन पे आप लोग को सीधे से क्लिक कर लेना होगा। मैं यहाँ पे क्लिक करके दिखा देता हूँ, देख सकते हो ये रिमूव का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना एंड जहाँ पे आप लोग के पिंपल शो हो रहे हैं वहाँ पे यहाँ पे कुछ इस टाइप से ड्रॉ कर लेना, जैसे यहाँ पे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ एंड आप लोग को भी कुछ इस टाइप से ड्रॉ कर लेना होगा। तो यहाँ पे मैं ड्रॉ कर लेता हूँ पूरे में एंड रिमूव कर देता हूँ एंड कुछ इस टाइप से रिमूव हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा आप लोग का पिंपल था कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस टाइप से एडिटिंग करने के बाद फिर से भी आप लोग को क्या करना होगा और थोड़ा अच्छे तरीके से करना होगा। तो उसके लिए आप लोग को रिटच वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे साइड स्टोर डाउन करना होगा एंड यहाँ पे एक ब्लैमिश का एक ऑप्शन मिलेगा, आप लोग को दिखा देता हूँ। ब्लैमिश वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अभी आप लोग को जहाँ पे आप लोग को पिंपल है वहाँ पे वहाँ पे टच कर लेना कुछ इस टाइप से। यहाँ पे देख सकते हो मैं टच कर रहा हूँ एंड यहाँ पे थोड़ा वीडियो को फास्ट कर दिया तो ये सब हटा लेता हूँ मैं, आप लोग को भी हटा लेना होगा यहीं से। एंड बहुत ही अच्छी ट्रिक बता रहा हूँ जिससे आप अपने फेस की स्मूथिंग करने जाओगे तो काफ़ी नेक्स्ट लेवल की स्मूथिंग होगी एंड यहाँ पे फोटो में काफ़ी नेक्स्ट लेवल के हिनेसेस आएंगे। एंड देख सकते हो फोटो में काफ़ी अच्छी तरीके से photo editing हो रही है। तो यहाँ पे पिंपल हम लोग ने गायब कर लिया एंड इसके बाद अभी आप लोग को राइट टिक कर देना होगा एंड बिफोर आफ्टर देख ही सकते हो। इतना करने के बाद राइट टिक कर देना होगा एंड अभी आप लोग को क्या करना होगा वो देखना ध्यान से। तो अभी आप लोग को वही चीज़ मैं बताऊंगा जो सिखाने वाला हूँ। तो गाइस इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आ जाना। इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आने के बाद गाइस अभी आप लोग को यहाँ पे ब्लर का एक ऑप्शन दिखेगा, तो ब्लर वाले ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन है ब्लर, उस पर क्लिक करना है। इसका पॉइंट आप लोग कम कर लेना, इलेवन करना एंड इरेज वाले आइकन पे क्लिक करके इन्वर्ट कर लेना। नीचे देख सकते हो इन्वर्ट का एक ऑप्शन दिया हुआ है, तो मैं दिखा देता हूँ आप लोग को कहाँ पे। देख सकते हो कुछ इस टाइप से इन्वर्ट का ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड यहाँ पे अभी आप लोग को अब जहाँ पे आप लोग को स्मूथिंग चाहिए अपने फेस पे वहाँ वहाँ टच कर लेना, कुछ इस टाइप से, मतलब ड्रॉ कर लेना। तो यहाँ पे मैं ड्रॉ कर लेता हूँ रिस्टोर पे क्लिक करके एंड कुछ इस टाइप से देख सकते हो मेरा ड्रॉ हो रहा है। तो मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर देता हूँ, आप लोग को पूरा करके दिखाता हूँ कैसे किया जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं अपने फेस के ऊपर स्मूथ कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छे तरीके से स्मूथिंग हो रही है, तो परफेक्ट तरीके से मैं कर लेता हूँ। एंड इसके आगे का स्टेप बताता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस टाइप से करने के बाद अभी आप लोग को अभी आप लोग को लग रहा होगा कितना बेकार लग रहा है Face Smooth, बट यहाँ पे इसका आप लोग जो ऑपेसिटी रहेगा, मतलब इसका ब्लर का स्ट्रेंथ जो रहेगा उसको फाइव रखना, फाइव रखना। एंड यहाँ पे क्वालिटी देखना काफ़ी नेक्स्ट लेवल की आएगी स्मूथिंग के बाद। एंड देख सकते हो स्मूथ भी हो गया फेस, पिंपल भी गायब हो गया, काफ़ी नेक्स्ट लेवल की लग रही फोटो। एंड इसके बाद इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आ जाना है एंड यहाँ पे कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, कलर रिप्लेसमेंट में मत आना। एंड इसके आगे ऑप्शन है और भी दिखा देता हूँ मैं। तो गाइस देख सकते हो कलरलेस पे हम लोग क्लिक कर लिए एंड इसके बाद इरेज वाले आइकन पे आ जाते हैं। इरेज वाले आइकन पे आने के बाद अभी हम लोग बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। बैकग्राउंड पे क्या क्लिक करेंगे तो गाइज आप लोग का जो बैकग्राउंड का कलर रहेगा वहीं पे रहेगा एंड अपने जो मॉडल पे रहेगा वो कलर हट जाएगा। एंड यहाँ पे वन क्लिक में कुछ इस टाइप से कलर चेंज कर सकते हो, मतलब वन क्लिक में यहाँ पे मैंने कलर चेंज कर दिया, बिफोर आफ्टर आप देख ही सकते हो। इतना करने के बाद गाइज अभी आप लोग को जो बुकेज वाला एक ऑप्शन रहता है, यहाँ पे साइड साइड जो बुकेज आता है उसके बारे में बताऊँ तो यहाँ पे ब्रशेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना। एंड इसके बाद गाइज अभी आप लोग को साइड स्क्रॉल डाउन करना होगा कुछ इस टाइप से। एंड यहाँ पे ये वाला जो व्हाइट वाला है इसको यूज़ करना है कुछ इस टाइप से, अपने बैकग्राउंड में टच करना। एंड बैकग्राउंड में टच करने के बाद कुछ इस टाइप से लुक होगा जो यहाँ पे मैं करके दिखा रहा हूँ। बिफोर आफ्टर आप देख सकते हो काफ़ी नेक्स्ट लेवल की एडिटिंग है। एंड ऐसी एडिटिंग आप लोग भी सीख सकते हो। उसके आगे का स्टेप मैं बता रहा हूँ जो यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। एंड इसके बाद मेकअप वाला एक ऑप्शन दिख रहा है, तो मेकअप वाले ऑप्शन पे आ जाना, मतलब डिटैच वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद। एंड लिप्स का कलर यहाँ पे बहुत ही कमाल तरीके से चेंज कर सकते हो, मतलब वन ही क्लिक में लिप्स का भी कलर चेंज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे लास्ट वाला लिप्स का कलर रख रहा हूँ, मतलब पिंक वाला। एंड इसके आगे का स्टेप ये है। तो इसके करने के बाद अभी आप लोग को क्या करना होगा, राइट टिक कर लेना होगा। यहीं से मैं राइट टिक कर लेता हूँ एंड आप लोग भी देख लो कुछ स्टेप से ऐसी एडिटिंग आप लोग को भी करना होगा स्टेप बाय स्टेप। एंड इतना करने के बाद अभी आप लोग देख सकते हो गाइस यहाँ पे लिप्स भी कलर आ गए, हम लोग बिफोर आफ्टर आप लोग को शो करके दिखा दिए। इसके बाद आप लोग को क्या करना होगा, स्किन का टोन जो रहता है, मतलब स्किन का कलर, उसको चेंज करने के लिए कुछ स्टेप से यहाँ पे क्लिक कर लेना होगा। एंड इतना क्लिक करने के बाद आप लोग को व्हाइट वाला फर्स्ट वाला ऑप्शन यूज करना होगा। एंड उसके बाद आप लोग अपने ऑटो पे क्लिक कर देना। ऑटो पे क्लिक करने के बाद बिफोर एंड यहाँ पे आफ्टर आप लोग जो देखना ऐसे एडिटिंग आप लोग को इंटरफेस मिलेगी। एंड देख सकते हो फोटो काफी नेक्स्ट लेवल की होगी। एंड ड्रॉ के ऑप्शन पे आके फोटो को सेव कर लेना।